वाह क्या बात है इंसानियत की करामात है यहां जानवर कोल हुआ आखिरिये सोचने की बात है कैरल के मलपुरम एंड पलककर बोडर के बीच एक ऐसी घटना घटी जिसने ये प्रश्नी चिन उठा दिया इंसानियत पर कि क्या वाकई असली वायरस क्रोना वायरस है या फिर स्वेम इंसान मैं आप सभी को अवगत कराना चाहूंगे एक ऐसी घटना से जिसका जिम्मेदार स्वेम रहा इंसान ये आर्टिकल मैं आपको दिखा रही हूँ दा हिंदू का प्रेगनेंट वायल एलिफेंट डाय इन केरला आफ्टर क्रेकर फिल पाइन एपल एक्स्पलोडिड इन हर माउथ किसी इनसान ने किसी इनसान की ये करामात है जिसने प्रेगनेंट एलिफेंट को एक ऐसा पाइनेपल खिला दिया जिसमें क्रेकर भरा हुआ था बारूत भरा हुआ था ये घटना घटित हुई केरला के मलपुरम एन पलकड बॉर्डर के बीच में जहां पर एक प्रेगनेंट एलिफेंट को किसी ने एक ऐसा पाइनेपल खिला दिया जिसमें की पारूत भरा हुआ था जिसमें क्रेकर्स भरे हुए थे आप खुद समझ सकते हैं कि क्या इस्थती हुई होगी उस पाइनेपल को खाने के बाद इस प्रेगनेंट एलिफेंट के इस प्रेगनेंट एलिफेंट का नाम था पची मारम जिसकी अब डैथ हो चुकी है एक शोक करने वादी बात विचारने प्रशन ये उठता है यहां पर कि ये घटना घटित हुई थी 27 माई को 27 ओफ मे को बट ये घटना सामने आई 3 जून को पूरे 6 दिन का समय लगा इस घटना को सामने आने के लिए और ये घटना सामने आई फेस्बुक के थुरू वहां के फोरेस गार्ड मोहन कृष्णे ने ये फेस्बुक पर पोस्ट टाली थी जिसके तुरू ये घटना सामने आई वाके क्या ये प्रशन नहीं उठाती इंसानियत पर कि जानवर ये है या फिर खुस्वयम इंसान है नौबल करोना वाइरस जहां एक तरफ पूरी विश्म में चाया हुआ है वही ऐसी घटना ये प्रशन उठा देती है कि अ ग्यात में बट ये इनफ नहीं है FIR रजिस्टर होना ही काफी नहीं होता इंसान को ये नहीं भूलना चाहिए कि उसकी भी कुछ सीमाएं है उसे उस सीमाओं में रहना ही चाहिए आरूत से भरा पाइनेपल खाने के बाद उसका जोग पूरी तरह से ब्रोक हो चुका था पू काफी अच्छी होती है इसने अपने सिक्सेंस से पता लगा लिया था कि अब ये नहीं बचने वाली और ये वैलियर नदी में उतर गई फेस्बुक हो या वाटसेप हो या फिट ट्विटर हो हर कोई अपने स्टीटस पे लगा रहा है कि हम क्रोना वाइरस को हराएंगे हम जीतेंगे बट इस वाइरस का क्या होगा जो इहां पर इंसानियत के रूप में वास करता है इंसान के रूप में एक्जिस्ट करता है काफी सलेब्रेटीज ने काफी परसंस ने ट्विट करकर इस दर्दनाख हत्या के निंदा करी है वहीं अक्षे कुमान ने ट्विट करके कहा maybe animals are less wild and human less human कि जानवर कम जानवर होते जा रहे हैं बट human इंसान कम इंसान होता जा रहा है इंसानियत खोती जा रही है what happened with that elephant is heartbreaking in human and unaccepted strict action should be taken against the culprit ये tweet करा अक्षिर कुमार ने कल रात को हम कहते रहते हैं कि मेरा देश बदल रहा है क्या ऐसे बदलेगा हमारा देश और जानवरों के साथ ऐसा वेवार क्या ये प्रदशित नहीं करता कि इंसान भी अब जानवर हो चुका है इंसान भी अब जानवर बन चुका है